ये जो बाउल में आप डिश देख रहे हो, ये है हिमाचली गुच्छियाँ। और इसको बनाने का जो एक प्रोसेस है वो कुछ डिफरेंट है, तो हम वो आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये है हिमाचली गुच्छियाँ जो पहाड़ों में आ, मिलती हैं और ये हमने फ्राई किए हुए हैं आलू जो इस रेसिपी में हमारे यूज़ होंगे। आ, सबसे पहले हमने ये जो गुच्छियाँ हैं इनको अच्छे से पानी में धोकर हम इसका यूज़ करेंगे। काफ़ी अच्छे से इसको धोना है, दो तीन बार पानी में निकाल कर फिर फिर से उसको धोना है। देन हम जो हमने ऑयल लिया हुआ है कुकर में, उसमें हम आलू डालेंगे और आलू को जो है हम फ्राई करेंगे अच्छे से। फ्राई हमें लाइट ब्राउन होने तक करना है। जब तक आलू लाइट ब्राउन के हो जाएंगे तब तक हमें इसको अच्छे से फ्राई करना है। क्रंची क्रंची से होने चाहिए ये। और अब हम इनको निकाल देंगे जैसे ही ये पक जाएंगे। अब हम कुकर में ऑयल लेंगे और उसमें डालेंगे ज़ीरा। मीडियम फ्लेम पे ही आपको ये सारा का सारा प्रोसेस करना है। देन हम लेंगे टमाटो और अराउंड टू टमाटो हम यूज़ करेंगे। इसको हमने अच्छे से पकने देना है टमाटर को। देन हम इसमें डालेंगे धनिया एक चम्मच, हल्दी एक चम्मच, गरम मसाला एक चम्मच, लाल मिर्ची आधा चम्मच, मीठी सौंफ आधा चम्मच और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
काफ़ी देर टमाटर को हमें पकाना है। टमाटर को पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे कर्ड, दही, अराउंड थ्री बिग स्पून्स। Then कुछ टाइम पकाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे होममेड क्रीम, जो मलाई होती है वो भी एज अ क्रीम ही यूज़ कर सकते हैं हम। अराउंड थ्री स्पून्स हमने यूज़ किए हैं। और जो फ्रेश अमूल का क्रीम आता है मार्केट में वो भी आप यूज़ कर सकते हो। कुछ देर अच्छे से हमें इसे पकाना है। अभी लाइट ब्राउन होने तक हमें ये वाला जो भी हमारा मटेरियल है इसको अच्छे से पकाना है। Then हम इसमें ऐड करेंगे चार मग्स, अराउंड वन स्पून, और इसको अच्छे से मिक्स करके हमें काफ़ी देर तक पकाना है। जो चार मग्स होते हैं ये आपकी जो भी हम बना रहे हैं गुच्छियाँ, इसको गुच्छियों का मदरा भी बोलते हैं। तो इससे क्या होगा, इसमें गाढ़ापन आएगा। Then हम ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। काफ़ी देर इसको पकाना है लाइट ब्राउन होने तक। अभी ये काफ़ी ड्राई हो गया है और ये अच्छे से पक रहा है। Then हम इसमें ऐड करेंगे गुच्छियाँ जो हमने पानी में भिगो कर अच्छे से साफ़ करके रखी हुई थी। और इसको हमें अच्छे से स्टेर करना है।
फिर हम इसमें ऐड करेंगे वो आ, कट किए हुए आलू जो हमने फ्राई करके रखे हुए थे। इनको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। कुछ time around two to three minutes हमें इसको अच्छे से पकाना है। अगर आप ड्राई खाना चाहते हो तो आप इस तरह से भी इसको खा सकते हो विद चपाती और राइस। अभी हम जो हैं इसमें पानी भी ऐड करेंगे। हमें लिक्विड उस फॉर्म में चाहिए। सो अराउंड वन बाउल हमने इसमें पानी ऐड किया है। और अब हम इसको मीडियम फ्लेम में अच्छे से पकने के लिए रखेंगे अराउंड फाइव टू सेवन या एट मिनट्स। और फिर ये इस तरह से हमारा गुच्छियों का मधरा बनकर तैयार होगा। अगर आप और भी ज़्यादा ड्राई करना चाहते हो तो आप इसको और ज़्यादा पकाओगे, देन ये और ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। चपाती के साथ भी अच्छा लगता है वैसे। और इस तरह से ये है जो हमारा बनकर तैयार होगा गुच्छियों का मधरा।